हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे official YouTube channel Avision SSC bank exams पे। मैं हूं आप लोग के साथ उर्वशी सिंघी और आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन यहाँ पर रहने वाला है दोस्तों, जो कि आप लोग अपने स्क्रीन्स पर भी देख पा रहे हो, Tesla coming to India in early 2021। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे union minister, union road minister जो हैं हमारे nitin gadkari द्वारा, उनके द्वारा कंफर्म किया गया है कि अब tesla भारत में आने वाली है और बहुत ही जल्द आने वाली है। तो दोस्तों इस पूरे टॉपिक के ऊपर हम लोग बिल्कुल ब्रीफली यहाँ पर डिस्कशन लेंगे, तो एंड तक इस वीडियो को आप लोग जरूर देखिएगा। साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगने पर लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को आप लोग तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना भी मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई नई वीडियो यहाँ से हम लोग अपडेट करें तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के फोन पर पॉप आउट हो जाए दोस्तों। साथ ही साथ अगर आप लोग चाहते हैं कि इस सेशंस की पीडीएफ आप लोग को मिल जाए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक की हेल्प से भी पीडीएफ को अवेल कर सकते हो। और इसी के साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज जो आपको करनी होगी फ्रेंड्स, वो ये होगी कि आपको हमारा TELEGRAM चैनल भी ज्वाइन करना होगा, जिसका नाम आपका Avision इंस्टीट्यूट से है। तो Avision इंस्टीट्यूट के Telegram official, official Telegram channel को भी आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिए। वहां पर भी आप लोगों को सबसे पहले अपडेट किया जाएगा कोई भी नई वीडियो आने पर। साथ ही साथ अगर कोई भी एग्जाम रिलेटेड इंफॉर्मेशन होती है या फिर कोई अपडेट्स होते हैं तो सबसे पहले हमारे TELEGRAM चैनल पर पोस्ट किए जाते हैं। तो दोस्तों ये आप लोगों के लिए क्या रहेगा, बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आ, उस स्टूडेंट्स के लिए जो कि प्रिपरेशन कर रहे हैं आगे आने वाले गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए, या फिर कोई भी आप लोगों का नेशनल एग्जाम या स्टेट एग्जाम होता है तो काफी ज्यादा हेल्प आपको यहाँ पर मिलेगी। ठीक है दोस्तों, तो फिर आगे चलते हैं एक एक करके सारी चीजों को, बिल्कुल छोटे छोटी चीजों को हम लोग यहाँ पर लेंगे जहां से आप लोग के क्वेश्चन बनने के पूरे पूरे चांसेस रहते हैं। दोस्तों उसी के साथ साथ मुझे बताना चाहिए कि Avision इंस्टीट्यूट के ऑफिशियल WEBSITE पर भी आप लोग को विजिट करना चाहिए, रजिस्टर करवाना चाहिए। जैसे कि आप लोग को पता भी होगा या फिर जिनको नहीं पता है, पहली बार इन वीडियोस को देख रहे हैं, तो मैं आप लोग को बता दूं Avision SSC बैंक एग्जाम्स पर डेली सुबह सात बजे current affairs का दोस्तों सेशन होता है। ठीक है, उसी के साथ साथ सुबह आठ बजे आप लोग का इंग्लिश वोकैब्स का सेशन रहता है द हिंदू से, जो आपके इंग्लिश वोकैब्स होते हैं उन पर पूरी चर्चा होती है। तो दोस्तों ये कहीं ना कहीं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए भी काफी ज्यादा फायदेमंद साबित होगा। डेली के साथ साथ आप लोग वीकली और मंथली current affairs का भी लुत्फ उठा सकते हो हमारे Avision इंस्टीट्यूट के ऑफिशियल WEBSITE avision dot co dot in पर विजिट कर कर। और किसी को भी कोई भी कंटेंट रिलेटेड प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में अभी लिखकर बता सकते हैं। तो फिर देर किस बात की दोस्तों, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपनी प्रिपरेशन को और मजबूत बना लीजिए Avision SSC बैंक एग्जाम्स के साथ। तो चलिए दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बोला, Tesla will launch in India in 2021। ठीक है, elon musk ने ये बात बोली है कि वो क्या करने वाले हैं, india में tesla को लॉन्च करने वाले हैं और इस बात की कंफर्मेशन हमारे यूनियन रोड मिनिस्टर भी दे चुके हैं।
जिनका नाम आपका क्या है, nitin gadkari साहब, ठीक है। तो nitin gadkari जी ने भी क्या कर दिया है यहाँ पर ऐलान कर दिया कि हाँ कि tesla अब india में क्या आने वाला है, विजिट करने वाला है, ठीक है। तो ये बात भी आप लोग को इधर क्या करनी, tesla यहाँ पर india में लॉन्च होने वाली है, ठीक है। तो ये बात भी आप लोग को इधर ध्यान रखनी होगी दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि मैं आप लोग को बता दूं कि यहाँ पर एक आर्टिकल भी था, तो उस आर्टिकल के हिसाब से भी जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, nitin Gadkari confirms Tesla coming to India in early 2021, ठीक है। तो ये बात भी आप लोग इधर ध्यान रखना। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं दोस्तों tesla जिसको नहीं पता है तो मैं आप लोगों को बता दूं कि पहले tesla का नाम था tesla मोटर्स, ठीक है। ध्यान रखिएगा, धीरे धीरे सारी चीजों को पढ़ते हुए चलेंगे, आगे बढ़ते हुए चलेंगे। तो सबसे पहले बात करनी चाहिए tesla जो कंपनी है दोस्तों, उसका पहले नाम था आपका tesla मोटर्स, ठीक है। और उसके बाद अब यहाँ पर क्या रख दिया गया है, ये इनका नाम क्या हो चुका है, आ, बिल्कुल आ, चेंज हो चुका है यहाँ पर, ये बात ध्यान रखनी है। अब ये जो tesla है दोस्तों ये किस चीज में डील करती है, ये बात भी आप लोग ध्यान रखोगे। तो basically it is an American electric vehicle and clean energy company. तो बेसिकली दोस्तों जितने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होते हैं, ठीक है, उन उनके मार्केट में अभी तक की सबसे बड़ी कंपनी बोला जाए या फिर ये पूरी कंपनी सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और क्लीन एनर्जी कंपनी बेस्ड ही है, ठीक है, कैलिफोर्निया बेस्ड है। तो ये इनका जो मेन फील्ड है या फिर मैं बोलूँ तो मेन इन लोगों का काम है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर ही होता है दोस्तों, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखना। साथ ही साथ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के साथ ये लोग और भी बहुत सारी चीजें बनाते हैं दोस्तों, जैसे कि मैं आप लोगों को बोलूँ तो सोलर रूफ हो गया, ठीक है, अच्छा उसी के साथ साथ सोलर पैनल्स हो गए, तो इनमें भी इनका काफी अच्छा कमांड यहाँ पर देखने को मिलता है दोस्तों। ग्रिड स्केल की बात करें तो ये भी, तो ये बहुत ही एक आ, मतलब मैं आप लोगों को बोल दूं तो बहुत इसमें वैरायटीज मिलेगी आप लोगों को कंपनीज में। साथ ही साथ इनके जो फाउंडर हैं elon musk, ठीक है, तो elon musk जो है वो एक ऐसा इंसान, इतना जीनियस है वो कि उनका मतलब मैं बोलूँ तो उनकी पूरी जिंदगी उन्होंने सिर्फ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ इनोवेशन ही की है, ठीक है। elon musk बहुत ही मतलब जाने माने, इवन लास्ट जो आपका कल जो आप लोग का world affairs के लिए के सिवान के बारे में हम लोगों ने बात की थी दोस्तों, उसमें भी अगर आप लोगों ने सेशन को देखा होगा तो उसमें मैंने आप लोगों को बताया था रीयूजेबल सैटेलाइट लॉन्चर के बारे में। तो अभी तक india रीयूजेबल सैटेलाइट लॉन्चर बना नहीं पाया, लेकिन सिर्फ दुनिया में एक ऐसे elon musk ही है जिनकी कंपनी है स्पेस एक्स, ठीक है, इनकी कंपनी है क्या, स्पेस एक्स, उन्होंने रीयूजेबल सैटेलाइट लॉन्चर को क्रिएट कर दिया दोस्तों। तो ये जो बंदा है ये काफी ज्यादा दिमागदार है, बोलना पड़ेगा कि मतलब अलग ही लेवल का इनका इंटेलिजेंस है और इन्होंने क्या क्या नहीं बनाया, ठीक है। आगे इसके बारे में भी पूरी चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग बात ध्यान रखिएगा, टेस, tesla जो है वो किसके बेस्ड कंपनी है, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल बेस्ड कंपनी है, और बेसिकली ये आप लोग को मिलेगी कहाँ पे, कैलिफोर्निया यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगी। और ये सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में काम नहीं करती, ये सोलर रूफ और सोलर पैनल्स, ग्रिड स्केल ये सब भी बनाती है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों nitin gadkari on Monday told the Indian Express Idea Exchange programme that US clean energy and electric vehicle company Tesla will start operations in India in early 2021। दोस्तों हमारे india के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज है कि अब tesla क्या करने वाला है, लॉन्च होने वाला है india में। इवन ये भी बोला गया nitin gadkari जी के गडकरी जी साहब के द्वारा कि पांच साल बाद देखा जाएगा कि मैन्युफैक्चर भी यहाँ पर शुरू कर दिया जाएगा। तो दोस्तों मैन्युफैक्चर के लिए भी पूरी तरीके से india तैयार है। आगे बात करेंगे कि ये किस तरीके से तैयार है, धीरे धीरे सारी चीजों को जानेंगे। जैसे कि देखो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, he said Tesla will start operation first with sales and then maybe look at the assembly and manufacturing base. समझ रहे हो, सबसे पहले लोग सेल्स पे टारगेट करेंगे दोस्तों। अगर सेल्स हम लोग को पॉजिटिव रही india में तो आप लोग ये मान लो कि आने वाले टाइम में मैन्युफैक्चर भी हो पाएगी, हो सकती है। और जिस दिन मैन्युफैक्चरर्स होने लगे तो दोस्तों india की तरक्की कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। India is going to become a number one manufacturing hub for for auto in five years. तो ये सपना देखता है दोस्तों कि आने वाले टाइम में जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स है, ठीक है, उसके और जो दबदबा है india में काफी ज्यादा देखने को मिलेगा। तो india में इन्वेस्ट करना ना भूले, india आने वाले टाइम में कहीं ना कहीं बहुत ही जबरदस्त तरीके से चमकने वाला है दोस्तों। साथ ही साथ मैं आप लोग को बता दूं आज का जो डेट है, आज की डेट में आप लोग को भी पता है कि india की जो पब्लिक है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को इतनी जल्दी अपना नहीं पाएगी, ठीक है। कुछ टाइम तो यहाँ पर लगेगा क्योंकि अभी भी लोग सोचते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल ले लेंगे तो चार्जिंग कहाँ करेंगे, चार्जिंग पॉइंट्स यहाँ पर नहीं है, बहुत सारी ऐसे ड्रॉबैक्स है जिसके लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल्स देखो महंगे भी बहुत है, ठीक है, बहुत एक्सपेंसिव है, तो ये बात भी है। इवन हमारे सरकार ने कई ऐसी चीजें यहाँ पर दी है बजट में जिसकी वजह से ये अफोर्डेबल हो सकता है, उसकी भी बात हम लोग यहाँ पर करेंगे कुछ देर बाद। लेकिन अभी भी india में जो पब्लिक है वो आ, इसके ऊपर कम सोचती है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को इतना ज़्यादा ये लोग फेवर नहीं करते अभी भी। लेकिन आने वाले टाइम में सब लोग जैसे बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का एक अलग ही रुतबा होगा, मतलब बहुत ही अच्छा यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ऐसे करते हुए इसी को सोचकर हमारे यहाँ पर जितने भी यूनियन मिनिस्टर मतलब nitin gadkari जी हैं या फिर बात करें हमारे अदर इंटेलिजेंस की, तो वो चाहते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का एक अच्छा मार्केट यहाँ पर india में देखने को मिलेगा आने वाले टाइम में। तो दोस्तों मैं आप लोगों को सबसे पहले तो बता दूं कि elon musk जो है इनके बारे में बात जरूर करनी चाहिए। तो दोस्तों elon musk इनकी ही कंपनी है कि आपकी tesla, ठीक है, और इवन tesla की 20% शेयर ये क्या करते हैं, खुद ओन करते हैं, ये बात भी आप लोग ध्यान रखना। इवन ये दोस्तों ब्लूमर ब्लूमबर्ग बिलियन बिलियनियर्स इंडेक्स निकला था और ये बिल्कुल रिसेंटली निकला है, ठीक है। तो 2020 जो इंडेक्स निकल, निकाला है ब्लूमर ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स ने, जिसमें हमारे ट्वेल्थ नंबर पर मुकेश अंबानी को रखा गया है, ठीक है। ये बात भी मैंने आप लोग को एडिशनल में बता दी कि ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स 2020 के हिसाब से मुकेश अंबानी का जो स्टेट है मतलब या फिर पोजिशन है वो आपका क्या है, ट्वेल्थ नंबर नंबर पे आता है दोस्तों। तो ठीक है, ये बात आप लोग इधर क्या करना, ध्यान रखना। अच्छा, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैंने बात करी elon musk की, तो elon musk का नंबर आप देख सकते हो दोस्तों, ये सेकंड नंबर पर आते हैं, ठीक है, सेकंड नंबर पे। ये मान के चलो अब ये बिल गेट्स से भी ज्यादा अमीर है, ठीक है, मार्क जकरबर्ग से भी अमीर है। सबसे अमीर तो कौन है आपके, जेफ बेजोस, ठीक है, लेकिन उसके बाद सेकंड नंबर पे आते हैं आपके एलोन आर मस्क, ठीक है। ये बात आप लोग इधर क्या करना, ध्यान रखना। तो ये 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 जो है, मतलब ही इज सो इंटेलिजेंट कि इन्होंने पता नहीं क्या क्या नहीं बनाया। इन्होंने अपनी पूरी लाइफ सिर्फ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को किसी ना किसी से इनोवेट करने या फिर कुछ कुछ नई चीजें बनाने, और ये काफी ज्यादा सक्सेसफुल भी रहे हैं दोस्तों इस फील्ड में। तो ये बात भी आप लोग ध्यान रखना इधर। अच्छा, उसके बाद मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों कि ये इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स का जो चक्कर है, ये हमारे india में तो देखो इतना ज्यादा बहुत पॉपुलर है नहीं, क्योंकि हमारे यहाँ की सोसाइटी या फिर पब्लिक इसको बहुत जल्दी एक्सेप्ट अभी तक करी नहीं है, ठीक है। इसके बारे में लोग इतनी चर्चा जानते भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि उनको बहुत सारे ड्रॉबैक्स लगते हैं, प्लस ये बहुत महंगा भी है अभी। तो एक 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 बात यहाँ पर है कि india इसको नहीं अडॉप्ट कर पा रहा है, लेकिन आने वाले टाइम में जरूर करेगा। यहाँ पर दोस्तों एक मैंने ग्राफ दिया है आप लोग को, जहां पर आप लोग को पता चलेगा कि पूरी दुनिया में कौन सा ऐसे कंट्रीज है जहां पर इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को बहुत ज्यादा तवज्जो दी जाती है या फिर वो बहुत खुले दिल से इसको एक्सेप्ट करते हैं। तो सबसे पहले आता है अपना चाइना, ठीक है। तो चाइना यहाँ पर आप देख पा रहे हो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल, इवन चाइना दोस्तों सबसे बड़ा मार्केट बोला जाता है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स का, इसके बारे में भी आगे बात करेंगे। तो दूसरे नंबर पे आता है आपका यूरोप, तीसरे पे आता है आपका United States, California, Norway, Germany, Japan, France. Even बात करते हैं सबसे लास्ट में आप लोगों को देखने मिलेगा नेदरलैंड्स। दोस्तों नेदरलैंड्स की जो पॉपुलेशन है मेरे हिसाब से एक करोड़ सवा करोड़ की है, और यहाँ पर हमारे india में इतनी ज्यादा आबादी है तो भी तो भी तो भी तो दोस्तों एक करोड़ सवा करोड़ में भी ये कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की लिस्ट में आ जाता है, ठीक है। तो आप समझ पा रहे हैं कि india तो आसपास भी कहीं भटक नहीं रहा है। तो india में जो एक्सेप्टेबिलिटी है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को लेकर वो अभी भी कहीं ना कहीं बहुत कम है, ठीक है। और इवन ये एक्सपेंसिव होने के कारण भी ऐसा इसका रीजन हो सकता है। तो दोस्तों tesla प्रोडक्शन जो है चाइना में marking a major step in, और मैं आप लोगों को यहाँ पर एक और चीज बता दूं आ, आ, आगे बढ़ने से पहले कि tesla जो है, ठीक है, वो अपना फिफ्टी परसेंट, ठीक है, जो प्रोडक्शन है वो चाइना से करती है। ये बात ध्यान रखना। मतलब अगर मान लो कि एक एक मिलियन कार्स अगर बनानी है तो उसमें से हाफ मिलियन मतलब कितनी हो गई आपकी, पांच लाख। तो पांच लाख का जो प्रोडक्शन होगा वो कहाँ से होगा आप लोगों का, चाइना से होगा। और india में जो tesla आने वाली है उसका प्रोडक्शन भी चाइना ही करेगा। तो ये भी एक बहुत अच्छी बात यहाँ पर रहेगी। Marking a major step in uh, Chief Executive Officer Elon Musk global push for electronic vehicle domination and hurdling what could be the down, down, uh, dawn of real competition the world's largest EV market, right? तो चाइना को वर्ल्ड वर्ल्ड का लार्जेस्ट इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल मार्केट यहाँ पर बोला गया है दोस्तों। अब यहाँ पर बात करते हैं, मैंने आप लोग को कुछ देर पहले भी बोला था कि ऐसी क्या चीजें हैं, मतलब ऐसा क्या है कि जो गवर्नमेंट चाहता है कि हमारे यहाँ पर india में सब लोग इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को अपनाएं। तो अपनाने के लिए उन्हें कुछ ना कुछ सुविधाएं भी देनी पड़ेगी, सब्सिडी भी देनी पड़ेगी, तभी तो वो अट्रैक्ट कर पाएंगे ना। क्योंकि हमें तो क्या चाहिए, जैसे अब मैं सिंपल से एक बात बताऊं आपको, अगर आ, कहीं दुकान के बाहर लगाए फिफ्टी परसेंट ऑफ और वहीं सेम चीज में एट्टी परसेंट ऑफ, तो अट्रैक्ट कहाँ पर होंगे लोग? एट्टी परसेंट पे होंगे डेफिनेटली। तो जब तक आप डिस्काउंट नहीं दोगे, सब्सिडीज नहीं दोगे, तो अट्रैक्ट नहीं होगी पब्लिक, ठीक है। तो 2019 का जो यूनियन बजट निकला था दोस्तों, उसमें हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने ये बात यहाँ पर डिक्लेयर की, जैसे कि आप लोग पढ़ भी पा रहे हो। In union budget 2019 finance minister Nirmala Sitharaman ji जो थी, उन्होंने बोला था with an aim to become a global hub for electronic vehicle manufacturing, the government has already moved GST council to lower the GST rate on electronic vehicles. बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। बारह परसेंट टैक्स लगता था पहले, मतलब जीएसटी लगता था पहले, लेकिन अब कितना लगेगा? ओनली फाइव परसेंट। तो कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, ये ये अट्रैक्ट करवाने की तो स्कीम्स है दोस्तों, ताकि लोगों को क्या मिले, जीएसटी में अगर आप जीएसटी कम लगेगा तो ज्यादा खरीदेंगे लोग, ठीक है, समझ रहे हो बात को। तो पहले था बारह परसेंट और अभी यूनियन बजट 2019 का जो निकाला उसमें घटा के कितना कर दिया, पांच परसेंट। साथ ही साथ दोस्तों एक और चीज, also to make EVs affordable for consumer, our government will provide additional income tax deduction. और यहाँ पर एडिशनल डेढ़ लाख रुपए का भी टैक्स डिडक्शन यहाँ पर घोषित कर दिया on the interest paid on the loans taken to purchase EVs. अगर आप लोग लोन लेते हो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल को परचेज करने के लिए तो आपका डेढ़ लाख रुपए का आप लोगों को डिडक्शन यहाँ पर आ, मिलेगा एडिशनल, ठीक है। अच्छा, उसी के साथ साथ दोस्तों एक और बात थी, और एक और बात आप लोग की ये थी कि इतना कुछ है, अगर आप लोग इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स खरीद भी रहे हो ना दोस्तों, तो आपको रोड टैक्स में भी सब्सिडी मिलेगी। जो रोड टैक्स होता है उसमें भी आप लोगों को सब्सिडी मिलेगी या फिर उसको पूरी तरीके से एग्जेम्प्ट ही कर दिया जाएगा। तो ये ये सारी चीजें लोगों को और ज्यादा अट्रैक्ट करने के लिए यहाँ पर यूनियन बजट 2019 में लेकर आए थे कौन, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी। अब यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों लिथियम की। क्यों लिथियम की बात कर रहे हैं हम लोग? क्योंकि tesla जो है, ठीक है, वो बेसिकली लिथियम बेस्ड है, ठीक है, पूरी तरीके से लिथियम बेस्ड है। अब अब एक बात समझना, आ, india में जो लिथियम है वो तो पाया नहीं जाता, ठीक है, हमारे जो कुदरत है, हमें हम हमारी जो कुदरत है यहाँ पर india में जो कुदरत, कुदरत ने उन, उन्होंने हमें लिथियम नहीं दिया जितना बाकी और दूसरे देशों में पाया जाता है। तो सबसे पहले तो आप लोग ये जान लो कि लिथियम होता क्या है। तो, तो लिथियम का जो एटॉमिक नंबर है वो आपका थ्री होता है, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखना। तो लिथियम आयरन बैटरीज जो होती है दोस्तों, basically it's a rechargeable battery, ठीक है। Lithium ion batteries are commonly used for the portable electronics and electronic vehicles and are growing popularity for military and aerospace applications, ठीक है। तो ये बात आप लोग इधर क्या करोगे, ध्यान रखोगे। This is very very important कि ये आप लोगों को क्या क्या है, रिचार्जेबल है।
ठीक है, तो स्पेलिंग देख लीजिएगा, रिचार्जेबल यहाँ पर ये बैटरीज होती है। किस तरीके से ये दिखता है, तो दोस्तों बेसिकली स्टोन टाइप में होता है और फिर इसको क्रश कर कर पाउडर फॉर्म में बना दिया जाता है। ठीक है, तो ये पहले तो स्टोन्स होते हैं और उसके बाद इसका क्या होता है आप लोगों का पाउडर फॉर्म में इसको बना दिया जाता है। तो मैम tesla से कैसे इसको आप आ, मतलब हम लोग tesla पढ़ रहे हैं लेकिन इसके बारे में क्यों बात कर रहे हैं, ये एक सवाल उठता है। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं, लिथियम बैटरी जो होती है बेसिकली जो tesla की कार्स है, ठीक है, उसमें जितने भी हैवी प्रोडक्ट्स है, जैसे मतलब हैवी उसके ट्रक्स हो गए, ट्रक्स में जो टायर्स होते हैं, इंजन होते हैं, ठीक है, तो ऐसे करके उनके जितने भी पार्ट्स होते हैं ना, ये सब आपका बनाया जाता है लिथियम से। इसीलिए लिथियम एक बहुत मेजर रोल प्ले करता है यहाँ पर, ठीक है। और चाइना जो है, चाइना जो है उसके पास लिथियम काफी अवेलेबल है, ठीक है, इसीलिए जो tesla है उसने अपना मेजर प्रोडक्शन का जो स्टेट है वो चाइना में खोला है। अब जैसे कि मैं आप लोग को बता दूं कि कौन सी टॉप सिक्स कंट्रीज है दोस्तों जो उसके पास लार्जेस्ट लिथियम रिजर्व्स पाए जाते हैं पूरे वर्ल्ड में। तो सबसे पहले आता है वो का बोलीविया, फिर अर्जेंटीना, फिर चाइल, ठीक है, उसके बाद आता है आपका चिली, ठीक है, चिली के बाद आपका आता है यूनाइटेड स्टेट्स, ऑस्ट्रेलिया, चाइना, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख पाते हो कि टॉप सिक्स मैंने यहाँ पर आपको दिखा दिए और इवन ऐसे ऐसे इनके पूरे टीले बने हुए रहते हैं लिथियम के, तो ये लोग ऐसे करके यहाँ पर क्या करते हैं, यूज करते हैं फ्रेंड्स। तो ये बात भी आप लोग को इधर क्या करनी होगी, ध्यान रखनी होगी, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। अब साथ ही दोस्तों हम लोग बात करते हैं, मेरे को एक और चीज आप लोग को यहाँ पर बतानी चाहिए कि बेसिकली होता क्या है, देखो एक चीज थी, आ, जैसे कि मैं आप लोग को बोलूं चिली हो गया, ठीक है, उसके बाद हो गया बोलीविया और हो गया अर्जेंटीना, ठीक है। तो बेसिकली होता क्या है फ्रेंड्स, इन तीनों के बीच में आ, ये तीनों क्या करते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं, एक एक जगह जाकर ये लोग एक इंटरसेक्ट कर कर एक ट्रायंगल बनाते हैं। उस ट्रायंगल में मेजर लिथियम पाया जाता है और हमारे india की नजर इस ट्रायंगल के ऊपर है, ठीक है, ध्यान रखना, सुनना मेरी बात को। ये तीनों ये तीनों का जो मैप है अगर आप कभी देखोगे तो आप एक इंटरसेक्शन पॉइंट पाओगे, ठीक है। उस इंटरसेक्शन पॉइंट का बेसिकली जो पॉइंट है वो एक ट्रायंगल शेप का है, जहां पर आपका मेजर लिथियम पाया जाता है और उस ट्रायंगल का नाम भी आपका क्या है, लिथियम ट्रायंगल, ठीक है। तो एग्जाम में ये क्वेश्चन बन सकता है, तो बताओ कौन कौन सी तीन कंट्रीज है, तो ये तीन कंट्रीज आप लोगों के आंसर रहेगी, ठीक है। और जो ट्रायंगल बनता है उसका नाम आपका क्या है, लिथियम ट्रायंगल। अब दोस्तों क्या हुआ था, नीति आयोग जो है, ठीक है, नीति आयोग जो है उसने इस लिथियम ट्रायंगल के ऊपर ये लोग क्या किए थे, विजिट किए थे कि ये लोग क्या सोचे थे कि हम लोग जाएंगे यहां से लिथियम को क्या करेंगे, इंपोर्ट करेंगे india में, क्या करेंगे, इंपोर्ट करेंगे india में। और यहाँ पर इंपोर्ट जब करेंगे india में, उसके बाद india में आकर हम लोग इसको क्या करेंगे, रिफाइन करेंगे और फिर हम लोग इसको यूज करेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ पर india में एक भी लिथियम इंडस्ट्री नहीं है। ये बात आप लोग ध्यान रखना। तो नीति आयोग ने क्या किया था, विजिट किया था लिथियम ट्रायंगल में और वहां साउथ अमेरिका में जहाँ पे मिलता है, ठीक है, और उन लोगों ने फिर वहां पर जाकर इंपोर्ट करने की स्ट्रेटेजी सोची। अब देखो एक बात समझो, कुछ दिन पहले एक खबर थी कि गुजरात में सबसे पहली लिथियम रिफाइनरी खोली जा रही है। अगर आप लोग डेली Current Affairs को फॉलो करते होगे फ्रेंड्स, तो आप लोग को ये बात मैंने पढ़ाई थी कि गुजरात में सबसे पहले india की लिथियम रिफाइनरी खोली जाती है, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख भी पा रहे हो, ये इंडियन एक्सप्रेस का एक आर्टिकल है, Gujarat state to host India's first lithium refinery, ठीक है। तो यहाँ पर ही सबसे पहली रिफाइनरी मिल रही है, मतलब बेसिकली हम लोग इंपोर्ट करेंगे ट्रायंगल से, लिथियम ट्रायंगल से, फिर इसको क्या करेंगे, यहाँ पर रिफाइन करेंगे, ठीक है। अब रिफाइन करने से क्या होगा, कॉस्टिंग थोड़ी कम पड़ जाएगी दोस्तों। बेसिकली अगर india में सारी चीजें होगी तो इस गाड़ी की कॉस्टिंग कम पड़ जाएगी, और कॉस्टिंग कम पड़ जाएगी तो india की जो पब्लिक है इसको क्या कर पाएगी, अफोर्ड कर पाएगी। और ऐसे अगर अफोर्ड कर पाएगी तो आप देखोगे कि ये india भी एक दिन इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल का बहुत बड़ा हब बन जाएगा, और यही तो सपना है हमारी सरकार का, ठीक है। तो ये बात है। तो किस तरीके से सारी चीजें इंटर रिलेटेड है। अब नीति आयोग का जाना, ये हमारे ये हमारे Current Affairs के लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप लोग का गुजरात में रिफाइनरी खुलना, ये हम लोग के लिए Current Affairs के लिए क्वेश्चन बना सकता है। तो एक एक चीज क्या है, एक दूसरे से रिलेटेड। tesla आने की बात थी इसलिए रिफाइनरी को खोला गया। तो एक एक करके सारे स्टेप्स यहाँ पर लिए गए। और इवन दोस्तों मैं आप लोग को एक और चीज बता दूं, आप लोग अगर न्यूज चैनल्स को देखते हो बहुत अच्छे से फॉलो करते हो या फिर Current Affairs को फॉलो करते हो, तो आप लोग को एक बात पता होगी, रिसेंटली रिसेंटली हमारे जो आ, ये प्रेसिडेंट है, india के जो प्रेसिडेंट हैं रामनाथ कोविंद जी, वो दौरे पे गए थे। 2019 में वो गए थे बोलीविया, उसके बाद वो चिली भी गए थे, ठीक है, और उसके बाद आ, वो आपका अर्जेंटीना भी होकर आए। तो दोस्तों ये क्यों होकर आए, बेसिकली उनका जो मेन मकसद था वो यही था कि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स का हब बनाना है india को आने वाले टाइम में। तो यहाँ पर जाकर इन्होंने क्या किया, लिथियम इंपोर्ट के लिए बात करी, ठीक है। तो किस तरीके से सारी चीजें एक दूसरे से रिलेटेड है दोस्तों, आप देख पा रहे हो। तो ये सब चीजें हमें जानना बहुत जरूरी है, ठीक है। अब देखो बात कर लेते हैं, यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं एक और चीज कि क्वेश्चन आता है, एक क्वेश्चन है जो मुझे आप, आप लोगों को बताना चाहिए, आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहिए, इंपॉर्टेंट रहेगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड्स कि जो सबसे आ, आ, बड़ा सोलर पार्क है, ठीक है, सबसे बड़ा जो सोलर पार्क है वर्ल्ड का, सुनना ध्यान से, सबसे biggest solar park in the world as of 2020 वो कहाँ पर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों सबसे बड़ा solar park of the world in 2020 वो है आप लोगों का राजस्थान में, ठीक है, ये ध्यान आप लोग को रखना होगा। अब राजस्थान में कहाँ पर है, तो या ये बात भी आप लोग इधर ध्यान रखोगे कि राजस्थान में है। दूसरी बात, राजस्थान में है तो उसका नाम क्या है, तो यहाँ पर दोस्तों जो नाम हो जाएगा वो आप लोग को कमेंट सेक्शन में भी आप लिखकर हमें बता सकते हो, नहीं तो मैं यहाँ पर आप लोगों को बता दूं ठीक है, नहीं तो आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओगे तो वो ज्यादा अच्छा रहेगा। ये आप लोग के लिए एक होमवर्क रहेगा कि बताओ कि largest solar park in the world जो है वो कहाँ पर है। तो दोस्तों आज के लिए तो मैं बता दूं आपको, लेकिन आने वाले जो सेशंस होंगे उसमें आप लोग को बताना होगा। तो दैट इज भदला, ठीक है। तो भदला सोलर पार्क जो है वो लार्जेस्ट सोलर पार्क है पूरे वर्ल्ड का एज ऑफ 2020, बिकॉज ये 5700 हेक्टेयर्स में फैला हुआ है। जैसे कि इसको अगर कन्वर्ट करें एकड़ में तो ये हो जाएगा आप लोगों का 14,000 एकड़, ठीक है। और ये आप लोगों का जोधपुर डिस्ट्रिक्ट में पाया जाएगा दोस्तों, ठीक है। और इसकी जो टोटल कैपेसिटी है, इसकी जो टोटल कैपेसिटी है वो है आप लोगों की 2245 मेगावाट की, ठीक है। तो ये बात भी आप लोग को एडिशनल में ध्यान रखनी है, इस पे क्वेश्चन आने के पूरे पूरे यहाँ पर चांसेस देखने को मिलेंगे दोस्तों। तो ये था दोस्तों पूरा हमारा सेशन कि किस तरीके से tesla india में आने वाली है, nitin gadkari जी ने क्या कर दिया है उसको कंफर्म कर दिया है। और उसी के साथ साथ elon musk की जो कंपनी है tesla, वो ये बोली है कि अगर यहाँ से सेल्स का रिव्यू पॉजिटिव मिलेगा तो यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग होने के भी पूरे पूरे चांसेस है। साथ ही साथ tesla जो अभी india में आएगी वो मैन्युफैक्चर होकर आएगी चाइना से, और चाइना आज की डेट में सबसे बड़ा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स का हब है। लेकिन पांच साल में हम लोग ये देख सकते हैं कि india भी एक बहुत इंपॉर्टेंट हब बन चुका है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स के लिए। साथ ही साथ 2019 के बजट में निर्मला सीतारमन जी के द्वारा क्या-क्या सब्सिडीज प्रोवाइड की गई, ये बात भी आप लोग को ध्यान रखनी है, वो भी क्वेश्चंस बना सकती है। साथ ही साथ गुजरात में सबसे पहली लिथियम रिफाइनरी खोली जा रही है दोस्तों, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे बड़ा सोलर पार्क भी हमारे india में ही है जो कि बेस्ड है आपका राजस्थान, जिसका नाम है भदला, और ये जोधपुर डिस्ट्रिक्ट में आप लोग का सिचुएटेड है। चौदह हजार एकड़, चौदह हजार एकड़ की पूरी जमीन है दोस्तों, और इसकी जो कैपेसिटी है वो है 2245 मेगावाट्स की। तो दोस्तों ये था पूरा हम लोग का सेशन, किस तरीके से tesla आई है, किस तरीके से चीजों को इन लोगों ने क्या किया है, पूरी प्लानिंग की है। india पूरी तरीके से तैयार है tesla को अपनाने के लिए, और आने वाले टाइम में हम लोग जरूर होप करते हैं कि ये एक बहुत बड़ा हब बनेगा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स का। तो दोस्तों ये था पूरा सेशन, आशा करते हैं कि सेशन आप लोग को अच्छा लगा होगा। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को आप लोग तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के साथ इन वीडियोस को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि आगे आने वाले जो एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं या फिर जो गवर्नमेंट एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं उन्हें भी इन वीडियोस का ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हो सके। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you so much and have a nice day.